Fiverr की Gig को ऑर्गेनिकली रैंक करना चाहते हो 2024 के अंदर, तो उसके अंदर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो ये कि आपकी जो Gig है वो प्रॉपरली ऑप्टिमाइज होनी चाहिए। Optimization से मुराद ये है कि उसकी प्रॉपर एसईओ होनी चाहिए, उसका टाइटल भी अच्छा होना चाहिए। अच्छे से मुराद ये है कि एसईओ फ्रेंडली होना चाहिए, साथ में उसके टैग भी ऑप्टिमाइज होने चाहिए और थर्ड नंबर पे उसकी डिस्क्रिप्शन भी ऑप्टिमाइज होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, तो कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my YouTube channel, this is Muhammad Jawad Nawaz. आप लोगों को मैं पहले ही एडवांस में एक चीज़ बताता जाता हूं कि अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं है, तसल्ली से फुल कंसंट्रेशन के साथ अगर आप लोग ये वीडियो नहीं देख सकते तो ना देखें। उसकी सबसे बड़ी रीज़न है ये है कि आपको कोई फ़ायदा इसका नहीं होगा जब तक आप लोग ये वीडियो कंप्लीट नहीं देखेंगे। इसके अंदर मैं आप लोगों को कंप्लीट सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी समझाने जा रहा हूँ कि कैसे आप लोग ऑर्गेनिकली अपनी Gig रैंक कर सकते हैं Gig की एसईओ करके। Gig की एसईओ के अंदर इसमें मैं आप लोगों को टाइटल लिखना भी समझाऊंगा, इसमें मैं आप लोगों को tags डालना भी सिखा रहा हूँ और इसमें सबसे ही इंपॉर्टेंट जो चीज़ है कि वो आपकी डिस्क्रिप्शन है। डिस्क्रिप्शन कैसे आप लोग हाईली ऑप्टिमाइज लिख सकते हैं वो भी मैं लिखना समझाऊंगा। तो इनमें से कोई भी एक चीज़ आपने मिस कर दी तो आपकी Gig ऑर्गेनिकली रैंक सही से नहीं करेगी, आप लोगों को ना इंप्रेशंस आएंगे ना वो आपकी Gig टॉप पेज पे जाएगी। तो अगर आप लोग इस चीज़ के अंदर इंटरेस्टेड हैं, वीडियो लंबी हो जाएगी, आप लोगों ने कोशिश करनी है एंड तक देखनी है ताकि आप लोगों को समझ आए, आप लोगों का ही इसके अंदर फायदा है। सबसे पहले बात करते हैं Gig के टाइटल के बारे में। जो Gig का टाइटल होता है, अब सबसे पहले आप लोगों ने जो कीवर्ड रिसर्च की होगी, आप लोगों को बड़ी एक ऑब्वियस ही थिंग पता है कि आपने लो कंपटीशन कीवर्ड निकाल के रखने हैं जिसके ओरिएंटेड आप लोगों ने Gig बनानी है। तो मिसाल के तौर पे आप लोगों ने तीन कीवर्ड्स निकाले हैं। अब इन तीन कीवर्ड्स को आप लोगों ने ऑप्टिमाइज करके अपने Gig के अंदर डालना है, या आपने दो कीवर्ड निकाले हैं तो उनको Gig के अंदर अच्छे से डालना है। अब सबसे पहले अगर हम लोग देखें तो हम लोग फॉर एग्जांपल कहते हैं कि हमने दो कीवर्ड निकाले हैं। मिसाल के तौर पे मैंने ये दो कीवर्ड्स निकाले हैं। सबसे पहला मेरे पास कीवर्ड आ जाता है आर्टिकल राइटिंग और दूसरा मेरे पास कीवर्ड आ जाता है पेट आर्टिकल्स। अब इन दोनों कीवर्ड्स को मैंने यूज़ करते हुए अपनी एक Gig का टाइटल बनाना है, उसके tags कैसे डालने हैं वो डालने हैं और उसके बाद मैंने उसकी डिस्क्रिप्शन लिखनी है। मैं आप लोगों को स्टार्ट में ही बताता चलूँ कि ये जो मैं आपको कीवर्ड यूज़ करके बता रहा हूँ, एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूँ, ये स्ट्रेटजी हर एक कैटेगरी हर एक निश के अंदर लग जाएगी। चाहे आप वेब डेवलपमेंट की सर्विसेज देते हैं, चाहे आप लोगो डिज़ाइनिंग की देते हैं, किसी टाइप की भी सर्विसेज देते हैं। जो ये Gig Optimization की स्ट्रेटेजी मैं आप लोगों को समझाने जा रहा हूँ, ये हर एक कैटेगरी के लिए एप्लीकेबल होगी। अभी जो दो कीवर्ड थे मैंने निकाले थे आर्टिकल राइटिंग का और साथ में मैंने निकाला था पेट आर्टिकल्स का। अब देखिए जो पेट आर्टिकल है वो भी एक किस्म की आर्टिकल राइटिंग है, लेकिन जो एक आर्टिकल राइटिंग है वो बहुत ज़्यादा हाई कंपटीशन है। टाइटल लिखते वक्त ना आपके पास दो तीन टाइप की सिचुएशंस होती हैं। सबसे पहली सिचुएशन ये होती है कि आप सिर्फ लो कंपटीशन कीवर्ड्स के ऊपर ही खुद को रैंक करते हैं। मिसाल के तौर पे आपने दो लो कंपटीशन कीवर्ड निकाल लिए थे, एक आर्टिकल राइटिंग हो गया, एक पेट आर्टिकल हो गया। मिसाल के तौर पे आप लोग समझते हो कि इनका 1000 बिलो कंपटीशन था, तो आप लोग इन्हीं को ही टाइटल के अंदर यूज करना चाहते हो, इन्हीं पे रैंक करना चाहते हो। ऐसी सिचुएशन में ये होता है कि आप लोगों के पास कंपटीशन कम होता है तो आप लोग ईजिली रैंकिंग के अंदर आ जाते हैं। लेकिन इसका नुकसान ये होता है, चूंकि ये चीज़ एक आपको बहुत ही नैरो कैटेगरी के अंदर रखती है, तो आपके लिए रैंकिंग आसान हो जाती है लेकिन बाद में ग्रो करना मुश्किल हो जाता है, आपको बड़े लिमिटेड नंबर ऑफ ऑर्डर्स आते हैं। दूसरी जो सिचुएशन होती है गिग को ऑप्टिमाइज़ करने की वो ये होती है कि आप दो for example low competition keyword पर पकड़ लेते हैं या फॉर एग्जांपल एक लो कंपटीशन कीवर्ड पकड़ लेते हैं और एक हाई कंपटीशन कीवर्ड पकड़ लेते हैं। उसमें ये होता है कि जो लो कंपटीशन कीवर्ड होते हैं वो आपको पहले रैंकिंग देते हैं, आपकी प्रोफाइल की, आपकी गिग की अथॉरिटी बिल्डअप करते हैं, और जब आपकी अथॉरिटी इंप्रूव हो जाती है, आपकी प्रोफाइल पर रिव्यूज़ आने लग जाते हैं, तो Fiverr आपको ऑटोमेटिकली हाई कंपटीशन कीवर्ड के ऊपर भी रैंक करने लग जाता है। तो ये दो मुख्तलिफ़ किस्म के सिनेरियो हैं। अब मैं आप लोगों को दोनों में बेसिकली सेम ही किस्म का मेथड लगता है। अब सबसे पहले आप लोगों ने ये करना है कि जो आपने कीवर्ड डाले हैं, जो आप लोगों ने कीवर्ड निकाले हैं, उनको आप लोगों ने सबसे पहले टाइटल के अंदर अच्छे से लिखना है। अच्छे से मुराद ये है कि अब बहुत सारे लोग मिसाल के तौर पे कीवर्ड टाइटल के अंदर ऐसे ही स्टफ कर देते हैं। मिसाल के तौर पे उनके कीवर्ड थे आर्टिकल राइटिंग, वो I will पहले ही लिखा होता है, वो लिख देते हैं I will article, I will write articles, pet articles, travel articles, फलाना आर्टिकल्स। अब असल में मसला ये होता है कि आप लोगों ने टाइटल को खाली ही एसईओ ऑप्टिमाइज़ नहीं करना, आप लोगों ने उसको यूज़र फ्रेंडली भी बनाना है। यूज़र फ्रेंडली से मुराद ये है कि कोई भी बंदा उसको पढ़े तो उसको उसकी समझ आनी चाहिए और वो उसको अपीलिंग लगना चाहिए। जब आप लोग कीवर्ड्स की ओवर स्टफिंग कर देते हैं तो वो अपीलिंग नहीं लगता। बहुत सारी सिचुएशन में आपने लोगों से सुना होगा कि यार मेरी गिग रैंक भी कर रही है लेकिन मुझे क्लिक्स नहीं आ रहे। उसकी एक रीज़न ये भी होती है कि आप लोगों का टाइटल अच्छा नहीं बना होता। तो आप लोगों ने ये गलती भी नहीं करनी, जो कीवर्ड निकाले हैं टाइटल बहुत ही अच्छे से सोच समझ के बनाना है कि वो आपका टाइटल कीवर्ड्स के ओरिएंटेड भी हो, साथ में ना सिर्फ वो एक तो ऑप्टिमाइज्ड होगा, सेकेंडली उसके अंदर चीज़ ये होगी कि वो पढ़ने में भी अच्छा लगेगा, पढ़ने में भी अपीलिंग लगेगा। जब ये दोनों कॉन्सेप्ट्स उसके अंदर कवर हो जाते हैं तो आपका टाइटल बहुत ही अच्छा कंसिडर होता है, क्योंकि ना सिर्फ वो एसईओ फ्रेंडली होगा, रैंकिंग के अंदर आएगा, बल्कि किसी भी बंदे का उसके ऊपर देख के क्लिक करने को भी दिल चाहेगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। तो टाइटल लिखते वक्त आपने दोनों सिनेरियो मैंने आपको बता दिए हैं, या तो दो लो कंपटीशन कीवर्ड निकाल लें या एक लो कंपटीशन और एक हाई कीवर्ड निकाल लें। दोनों में सिनेरियोज डिफरेंट होते हैं। मैं आपको बताता चलूँ कि जो आप लोग कीवर्ड निकालेंगे, दो लो कंपटीशन वाली गिग बनाएंगे, उसमें आपकी गिग नॉर्मली जल्दी रैंक होगी, लेकिन उसमें बाद में आपके ग्रोथ के चांसेस बड़े लिमिटेड होते हैं। लेकिन अगर आप लोग एक लो कंपटीशन कीवर्ड साथ में एक हाई कंपटीशन कीवर्ड डालते हैं और उसके ओरिएंटेड आप गिग बनाते हैं तो उसमें आपकी जो ग्रोथ है वो नॉर्मली थोड़ी सी स्लो होगी, लेकिन जब आप ग्रो कर जाएंगे तो आपकी ग्रोथ बूम भी कर सकती है, बहुत ज़्यादा अच्छी ग्रोथ हो सकती है आपकी। तो ये दोनों सिनेरियोज हैं। अब होपफुली आपको टाइटल तो लिखना आ गया होगा कि आपने टाइटल कैसे लिखना है, क्या क्या चीज़ें उसके अंदर जहन में रखनी है। सेकंड नंबर पे जो हमारे पास अब चीज़ आ जाती है वो आती है tags डालने की। tags के बारे में आपने सबसे पहले कोशिश ये करनी है कि पांच tags का आपको ऑप्शन होता है, आपने सारे के सारे tags ही डालने हैं।
अब tags डालने का मैं आप लोगों को तरीका बता रहा हूँ। सबसे पहले आप लोगों ने ये करना होता है कि आपने मेजर टैग डालने होते हैं। मेजर टैग से मुराद ये है कि जिन कीवर्ड्स के ऊपर आप अपनी Gig रैंक करना चाहते हैं मेजरली और जिस कीवर्ड्स के ओरिएंटेड आप अपनी Gig बना रहे हैं, सबसे पहले आपने वो कीवर्ड डालने होते हैं। अब मिसाल के तौर पे आपने अपने टाइटल के अंदर तीन कीवर्ड्स को अच्छे से ऑप्टिमाइज करके लिखा है, आपने अपने tags के अंदर सेपरेटली उन तीनों कीवर्ड्स को अलहदा अलहदा करके डालना है। मिसाल के तौर पे आपका पहला कीवर्ड था आर्टिकल राइटिंग, आपका सबसे पहला टैग होगा आर्टिकल राइटिंग, फिर आपका दूसरा कीवर्ड था पेट आर्टिकल, आपका दूसरा टैग होगा पेट आर्टिकल। थर्ड कीवर्ड था आपका प्लेजरिज्म फ्री आर्टिकल, तो जो भी आपका कीवर्ड था आपने थर्ड भी वो डाल दिया। अब एंड पे आपके पास दो tags की मजीद गुंजाइश बचेगी। अब सबसे अच्छी स्ट्रेटजी ये होती है कि आप लोगों ने ओवरऑल जो आपकी कैटेगरी है आपने आखिरी दो टैग उसके रिलेटेड डाल देना है। मिसाल के तौर पे आप राइटिंग की सर्विसेज दे रहे हैं तो राइटिंग की सर्विसेज के रिलेटेड आप दो अच्छे से हाई कंपटीशन कीवर्ड ढूंढेंगे और उनका आप लोग टैग डाल देंगे। हाई कंपटीशन कीवर्ड ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं होती, बेसिकली वो बड़े जेनेरिक से होते हैं, आपके खुद ही जहन में आ जाएगा, आप उसको सर्च करें और आप लोग वो डाल दें। मैं अगेन रिपीट करता हूं कि टैग डालने का तरीका ये है कि जो सबसे पहले आपने कीवर्ड जिनके ऊपर रैंकिंग करनी है आपने उनके tags डालने हैं। जब आप वो डाल लेते हैं तो उसके बाद जो आपकी ब्रॉडर ओवरऑल कैटेगरी है आपने उसके रिलेटेड टैग डाल लेना है। अगर आपके दो कीवर्ड थे जिनके ओरिएंटेड आप Gig बना रहे हैं तो तीन आपने अपनी ही कैटेगरी के रिलेटेड ओवरऑल ब्रॉडर कैटेगरी के रिलेटेड आपने टैग डाल लेने हैं और पहले दो जो से थे आपके वो लो कंपटीशन थे आपने वो डाल दिए। मतलब दो अपने रेलिवेंट कीवर्ड और तीन आपने अपनी कैटेगरी के ओवरऑल कीवर्ड डाल दिए। इस तरह आप लोग tags डालते हैं। तो इस तरह अगर आप लोगों ने टाइटल अच्छे से लिखा हुआ है तो आप लोग अपने tags को भी अच्छे से ऑप्टिमाइज करेंगे और अब हमारे tags और टाइटल दोनों ही ऑप्टिमाइज हो चुके हैं। थर्ड नंबर पे जो हमारे पास एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट चीज आती है वो आ जाती है Gig description. Gig description बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपकी, ना सिर्फ Gig Ranking के अंदर बल्कि आपको कितने ऑर्डर आते हैं इसके अंदर भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। क्योंकि अक्सर ये होता है कि Gig आपकी अगर ऑप्टिमाइज भी होती है तो उसकी टोन इतनी अच्छी नहीं होती कि कोई बंदा आता है पढ़ता है तो इतना इंप्रेस नहीं होता कि वो आपको मैसेज करे और ऑर्डर दे दे। तो आप लोगों ने स्टेप बाय स्टेप लिखते जाना है कि कैसे मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ कि description लिखने का बेसिकली मेथड क्या है। अच्छा, description में सबसे पहले आप लोगों ने कोशिश ये करनी है कि जो आपकी Gig है उसका जो आपने टाइटल बनाया था उसको एज सच ही बेशक कॉपी करके टॉप के ऊपर लिख दे। अगर आप उसको एज सच ही कॉपी करके टॉप के ऊपर लिख देंगे, मिसाल के तौर पे आपका टाइटल था I will write plagiarism free articles in 24 hours, मिसाल के तौर पे आपका ये टाइटल था, आपने ये उसके ऊपर टॉप पे लिख दिया। उससे अगला काम आप लोगों ने ये करना है कि थोड़ी सी स्पेस देनी है, एंटर दबा के स्पेस डालनी है और उसके बाद आप लोगों ने कोई ऐसी चीज़ लिखनी है कि जो उस सर्विस के रेलेवेंट ही हो।
अब आप उसको बुलेट पॉइंट्स के अंदर भी लिख सकते हैं। अच्छा ये होता है कि आप बुलेट पॉइंट्स के अंदर लिख लें या पैराग्राफ के फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं। ज़्यादा अच्छा ये होगा कि आप उसको बुलेट पॉइंट्स के अंदर लिख लें। मिसाल के तौर पे आप उसकी हेडिंग देंगे कि my service includes, my service features या माई सर्विस की हेडिंग दे के उसके नीचे आप लोग बुलेट पॉइंट्स बनाएंगे, ठीक है। बुलेट पॉइंट्स के अंदर आप लोगों ने अपनी सर्विस को डिफाइन करना है कि आप उनको प्रोवाइड क्या करने जा रहे हैं। मिसाल के तौर पे अब, अब हर एक चीज़ का आप लोगों ने ख्याल रखना है। अब आप लोगों ने गिग को लिखना भी ऐसे है कि वो बहुत ही ज़्यादा हाईली अपीलिंग हो, साथ में आपने उसकी एसईओ को भी जहन में रखना है कि मैंने अपने जो कीवर्ड थे वो उसके अंदर डालने ही डालने हैं। अब अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर आपके जहन में आपने साइड पे सेपरेटली लिख के रख लेना है कि आपने पांच कीवर्ड अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर डालने हैं, पांच कीवर्ड्स, और ये वही पांच कीवर्ड्स होंगे जो आप लोगों ने अपने tags के अंदर डाले थे। तो अब इन पांच के पांच कीवर्ड्स को मिनिमम आप लोगों ने दो दफ़ा रिपीट करना है अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर और इवनली रिपीट करना है। इवनली रिपीट से मुराद ये है कि एटलीस्ट आप लोगों ने एक दफ़ा अगर स्टार्ट में लिखा है तो एक दफ़ा आपने एंड के अंदर एक मिसाल के तौर पे एक कीवर्ड था आपका आर्टिकल राइटिंग, आपने उसको एक दफ़ा स्टार्ट में लाजमी लिखना है और एक दफ़ा एंड में लाजमी लिखना है या मिडल में लाजमी लिखना है। इस तरह ये कि अच्छे से कीवर्ड्स की डिस्ट्रीब्यूशन आपकी पूरी की पूरी डिस्क्रिप्शन के अंदर होनी चाहिए। तो आप लोगों ने करना ही है कि जो आपके कीवर्ड्स थे उनको सेपरेटली एक पेज पे लिख लें और साथ साथ टिक लगाते जाएंगे कौन कौन सा कीवर्ड यूज़ हो गया, कौन सा नहीं हुआ, ताकि आप लोग कोई भी कीवर्ड मिस ना कर जाए। तो आप लोगों को जैसे मैंने बताया कि सबसे पहले आपने अपना टाइटल कॉपी करके लिख दिया, उसके बाद सर्विसेज की हेडिंग दी, सर्विसेज के अंदर आपने अपनी सर्विस को डिफाइन करना है कि आप किस टाइप की सर्विसेज देते हैं। अब बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि जिस कीवर्ड्स के ओरिएंटेड आप गिग बना रहे हो आप उसी के रेलिवेंट ही सर्विसेज दोगे ना, तो आपने वहाँ पे अच्छे से कीवर्ड स्टफ कर लेना है। एक दफ़ा आपने टाइटल में भी कीवर्ड वो ऑलरेडी रिपीट हो चुके हैं, दूसरा आपने कुछ कीवर्ड जो आपके रह गए थे आपने सर्विसेज वाले पोर्शन के अंदर रिपीट कर दिए। अब आपके पास जब सर्विसेज वाले बुलेट पॉइंट्स भी ख़त्म हो गए हैं तो आपने फिर एक हेडिंग देनी है माय एक्सपर्टीज़ या माय एक्सपीरियंस की। अब माय एक्सपीरियंस की हेडिंग के अंदर आप लोगों ने अपना एक्सपीरियंस डिफाइन करना है, वो भी बुलेट पॉइंट्स के अंदर करना है, बड़े बड़े पैराग्राफ नहीं लिखने। नुकसान ही होता है बड़े बड़े पैराग्राफ कोई कोई बंदा ही पढ़ता है, ज़्यादातर लोग सिर्फ स्किमिंग करते हैं, जल्दी जल्दी स्क्रॉल करते हैं। तो स्क्रॉल करने में बुलेट पॉइंट के ऊपर नज़र पड़ना आसान है बजाय इसके कि इतना बड़ा बड़ा पैराग्राफ लिखा हो। तो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि पैराग्राफ्स नहीं बनाने, आप लोगों ने बुलेट पॉइंट्स उसके बनाने हैं। तो अब बुलेट पॉइंट्स के अंदर आप लोगों ने अपना एक्सपीरियंस बताना है कि मिसाल के तौर पर चार साल का मेरा कंटेंट राइटिंग का एक्सपीरियंस है, मैं इतने आर्टिकल लिख चुका हूँ, मेरी इतनी वेबसाइट्स रैंक हैं, मैं इस टाइप के आर्टिकल लिख सकता हूँ। उसके अंदर भी कुछ कीवर्ड आपके जो रहते थे आपने स्टफ कर देना है। अब ये काम नहीं करना, मैं अगेन एंड अगेन बता रहा हूँ। अब मिसाल के तौर पे एक आपका कीवर्ड था आर्टिकल राइटिंग का, आपने एक ही लाइन के अंदर दो दफ़ा आर्टिकल राइटिंग लिख दी और आप समझते हैं कि आपका कीवर्ड अच्छे से ऑप्टिमाइज़ हो चुका है। ऐसे कीवर्ड ऑप्टिमाइज़ नहीं होगा।
कीवर्ड ऑप्टिमाइज करने के लिए आपको उसको इवनली स्प्रेड आउट करना है, तरीके के साथ लिखना है कि स्टार्ट में भी आए, एंड पे भी आए या कहीं पे मिडल में आ जाए। तो इस तरह तरीके से लिखेंगे तो ही आपकी डिस्क्रिप्शन ऑप्टिमाइज होगी, वरना ऑप्टिमाइज नहीं होगी। तो फिर आपने एक्सपर्टीज की हेडिंग के बाद एंड पे आप लोगों ने लिखना है, ये चीज़ लाजमी लिखें कि अगर आपकी कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं, डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। उससे ये होता है कि अगर क्लाइंट को पढ़ने में, समझने में, डिस्क्रिप्शन में कोई इशू हो रही हो, जब वो मैसेज पढ़ता है आपका लिखा हुआ कि अगर आपको कोई भी किसी किस्म का इशू है तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, तो आप वो लाजमी चीज़ ऐड किया करें, इससे क्लाइंट आपको लाजमी मैसेज करेगा अगर उसको स्टिल भी कोई कन्फ्यूजन हो रही है। अब देखें, इसमें कुछ चीज़ें समझने वाली हैं, वो आपने अपना दिमाग खोल के समझनी है। जो गिग की एसईओ होती है, जो डिस्क्रिप्शन की एसईओ होती है, वो हम अपने फ़ायदे के लिए कर रहे होते हैं कि हमारी Gig Ranking के अंदर आए, उससे क्लाइंट के रिलेटेड कोई लिंक नहीं है, वो सिर्फ हम अपने फ़ायदे के लिए कर रहे हैं कि हमारी Gig Ranking के अंदर आए। बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं कि गिग Optimization के अंदर इतना अंदर चले जाते हैं कि वो कीवर्ड स्टफ ही स्टफ किए जाते हैं, वो इस चीज़ के ऊपर गौर नहीं करते कि जो मैं डिस्क्रिप्शन लिख रहा हूँ इसका यूज़र इंटरफेस कैसा है, कोई भी बंदा इसको देखेगा तो वो कैसा मुतासिर होगा, उसके ऊपर इसका कैसा असर पड़ेगा। तो जब वो आपकी डिस्क्रिप्शन इतनी वियर्ड लिखी होती है तो कोई बंदा ना उसके ऊपर क्लिक करता है, आपको रैंकिंग भी मिल जाती है, ऑर्डर्स बहुत कम आते हैं। उसकी रीज़न ये होती है कि आपकी डिस्क्रिप्शन ही बहुत वेग किस्म की, बहुत ही फारिग किस्म की लिखी होती है। तो आप लोगों ने इन दोनों पर्सपेक्टिव को जहन में रखना है। देखें, जब रैंकिंग नहीं मिलेगी तब भी क्लाइंट नहीं आएगा, रैंकिंग मिल जाती है क्लाइंट के रिलेटेड अच्छी डिस्क्रिप्शन नहीं है तब भी क्लाइंट नहीं आएगा। आपने इन दोनों पर्सपेक्टिव्स को जहन में रखना है कि आपने ना सिर्फ कीवर्ड्स के ओरिएंटेड उसको ऑप्टिमाइज करना है, बल्कि साथ में इस चीज़ को भी जहन में रखना है कि वो यूज़र फ्रेंडली भी होनी चाहिए, जो बंदा उसको पढ़ेगा उसको भी पढ़ने में मज़ा आना चाहिए, वो सेटिस्फाइड होना चाहिए मेंटली कि वो आपको क्लिक करके मैसेज कर सके। तो ये जो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन की Optimization के रिलेटेड प्रॉपर एक स्केच बताया, आपने स्केच को लाजमी फॉलो करना है। इसकी सबसे मज़े की बात ये होती है कि जब क्लाइंट आपकी पहली लाइन पढ़ता है और वो जो मैंने सर्विसेज वाला पोर्शन आपसे हेडिंग बनवाई है वो पढ़ता है, तो उसको ये कंफर्म हो जाता है कि ये बंदा मेरे ही रिलेटेड सर्विसेज दे रहा है, जो चीज़ एग्जैक्टली मुझे चाहिए है। और दूसरी चीज़ ये कि जब नीचे फ़ौरन ही फिर साथ आपकी एक्सपर्टीज़ की हेडिंग आ जाती है तो वो उसको ये भी पता लग जाता है कि ये बंदा बड़ा वेल एक्सपीरियंस्ड है। अब लोग गलती भी ये करते हैं कि वो एक्सपीरियंस टॉप पे लिख देते हैं, भाई हमने तुम्हारे एक्सपीरियंस को क्या करना है कि जब मुझे यही नहीं पता कि जो एग्जैक्ट मुझे चीज़ चाहिए वही तुम ऑफर कर रहे हो। तो आपने एक्सपीरियंस एंड पे लिखना है, आपने पहले उसके पेन पॉइंट का जिक्र करना है कि भाई जो चीज़ तुम ढूंढ रहे हो वही एग्जैक्ट चीज़ मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो इस तरह आपकी प्रॉपरली जो सा है Fiverr की गिग की डिस्क्रिप्शन भी ऑप्टिमाइज हो जाती है। तो होपफुली गाइस अगर आप लोग पूरी वीडियो को फॉलो अप करते आ रहे हैं, आज आप लोगों ने Fiverr की गिग का टाइटल भी लिखना सीख लिया, tags डालना भी सीख लिया, डिस्क्रिप्शन लिखना भी सीख ली।
ये तीनों चीज़ें एक्सट्रीमली ही इंपॉर्टेंट हैं fiverr के अंदर, Gig Ranking के अंदर। मैंने इसके अलावा जो गिग इमेज कैसे बनाया जाता है उसके रिलेटेड अभी रिसेंटली डिटेल्ड वीडियो अपनी पेज के ऊपर, चैनल के ऊपर डाली हुई है, आपने वो वीडियो भी लाजमी देखनी है। मैं उसका डिस्क्रिप्शन के अंदर भी लिंक दे दूंगा ताकि आप लोग मिस ना कर जाएं। इस तरह अगर आप लोगों ने ये सारा कुछ देख लिया है तो आपकी गिग ना सिर्फ प्रॉपरली ऑप्टिमाइज हो जाएगी, इंशाल्लाह मेरी आपको गारंटी है कि 2024 के अंदर आपको fiverr के ऊपर कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। अगर आप लोगों के मज़ीद इसके रिलेटेड कोई भी सवालात हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलिएगा। इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि मैं आप सबको जवाब दे सकूं। अगर स्टिल मुझे लगा कि किसी चीज़ का पर्सपेक्टिव सही क्लियर नहीं है तो मैं उसके ऊपर डिटेल वीडियो बना दूंगा। इसी तरह मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।